पचे कुछे आतंकियों को कश्मीर की तरक्की और विकास रास नहीं आ रहा है जिस वक्त दुनिया के कई देश कश्मीर में निवेश करना चाहते हैं धी कुसी वक्त आतंकवादी माहौल विगाडने का काम कर रहे हैं आपको बता दे की हाल ही में कश्मीर में अचानक पुलिस कर्मियों और सैन्ने कर्मियों पर हमले बड़े हैं आतंकियों और उनके भैकावे में आये कुछ स्थानिये लोगों ने अब भेज बदल कर सुरक्षा बलो पर हमले शुरू कर दिये हैं ऐसी ही एक घटना कश्मीर के स सुपोर में सामने आई है जहां बुर्का पहनी एक महिला ने CRPF के एक नाके पर पेट्रोल बंग फैक दिया संदिग्ध महिला ने पहले पेट्रोल से भरे बैग को जलाया और फिर सुरक्षा भलो पर उसे फैक दिया ये घटना CCTV में कैद हो गई राहत की बात तो ये है कि इस घटना में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है सुरक्षा भलो का कहना है कि सुपोर में CRPF पंकर पर पेट्रोल फैकने वाली महिला की पहचान हो गई है और उसे जल्द ही गिरफतार कर लिया जाएगा आपको बताते कि कश्मीर में जान भूज कर माहौल बिगड़ने की कोशिश की जा रही है पाकिस्तान और कश्मीर में बैठे पाकिस्तान के प्रेमी नहीं चाहते कि देश और विदेश की कमपनिया कश्मीर में आकर निवेश करें कश्मीर की आम जनता इन लोगों की चाल समझ चुकी है और इन लोगों को अब यही डर सता रहा है कश्मीर की आम जनता तो अब सुरक्षा बलों का साथ भी दे रही है कश्मीर के लोग अब सुरक्षा बलों पर भरोसा करते हैं कश्मीर के युवा भी अब समझ चुके हैं कि उन्हें नौकरी चाहिए हाथ में पत्थर नहीं बस इसी लिए बचे कुचे ये खतरनाग लोग साजिश रच रहे हैं